Good morning student, welcome again in our math class. In our previous class we learn about uh, LCM, lowest common multiples. Exercise six D के अंदर अपन लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल्स जो हैं वो फाइंड करना सीख चुके हैं। आज जो अपनी क्लास के अंदर अपन कुछ सीखेंगे नया वो है H C F. H C F का की फुल फॉर्म होती है highest common factor. Highest common factor कोई भी टू या फिर थ्री या फिर उससे भी मोर नंबर आपको दे दिए जाएंगे और फिर उनका क्या करना होगा, आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करना होगा। तो चलो सॉल्व करते हैं question number A, find the HCF using common division method. अब यहाँ पे नंबर आपके पास ए में दे दिया है 99 एंड 77। देखो एलसीएम में आपके पास जो भी नंबर थे वो अपन ने एक जगह पे ही अरेंज किया था डिवीजन मेथड में, लेकिन HCF में आपको ये जो दो या फिर तीन जितने भी नंबर आपको दिए गए होंगे उनको सेपरेटली आपको अरेंज करना होगा। जैसे देखो यहाँ पे 99 और 77 को मैंने सेपरेटली अलग-अलग इनको अरेंज किया है और डिवीजन मेथड से वही हाउस बना के इसको अपन प्राइम नंबर यूज में लेते हुए डिवाइड करेंगे, डिवीजन करेंगे इनका। देखो 99, 99 जो है इवन नहीं है तो अपने को स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर यूज में लेना है, तो इवन नंबर तो है नहीं इसलिए अपन टू नहीं ले सकते। टू के बाद में जो प्राइम नंबर आता है वो थ्री, और थ्री है जो 99 से डिविजिबल है, तो थ्री के टेबल में 99 को थ्री से यदि डिवाइड करते हैं तो 33 टाइम इसका क्यूसेंट आ रहा है, तो यहाँ पे रख दिया अपन ने 33। अब 33 डिवाइड बाई 3 आप करते हो तो इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री होता है, तो यहाँ पे इलेवन आ गया। अब देखो इलेवन खुद एक प्राइम नंबर है तो इलेवन वन जा इलेवन, वन टाइम हो गया। अब चलते हैं सेवेंटी सेवन की तरफ। सेवेंटी सेवन को देखेंगे तो सेवेंटी सेवन जो है वो न तो टू की टेबल में आता है, न थ्री में आता है और न फाइव में आ रहा है, मतलब सेवन में, सेवन की टेबल में आ रहा है, और वो भी कितने टाइम, इलेवन टाइम। फिर इलेवन जो है वो खुद एक प्राइम नंबर है तो इलेवन वन जा इलेवन। अब इसके जो फैक्टर्स हैं वो और जो सेवेंटी सेवन के जो फैक्टर्स हैं वो उनको आप अलग अलग रेंज कर लीजिए। जैसे अपन ने एलसीएम में किया था वैसे ही इनका, इसका है three into three into eleven, तो three into three into eleven into one, ये वन जो है वो भी रख देंगे। तो इनको सोल्व करते हैं तो थ्री थ्री जा नाइन और इलेवन नाइन जा नाइन्टी नाइन और नाइन्टी नाइन वन जा नाइन्टी नाइन। यदि अपन इसको सोल्व करते हैं तो प्रोडक्ट नाइन्टी नाइन बन रहा है। इसको भी, इसके जो फैक्टर्स हैं वो लिख लेते हैं, seven into eleven into one, तो जो इनका भी प्रोडक्ट जो है वो सेवेंटी सेवन आ रहा है। अब करना क्या है आपको कि जित दोनों जिस इसके जो फैक्टर थे उनमें आपको करना है कॉमन नंबर चूज में लेना है, मतलब पेयर बनाना है आपको, इसमें पेयर बनाना है। तो यहाँ इसमें भी इलेवन आ रहा है और इसमें भी इलेवन आ रहा है, यहाँ इसमें भी वन आ रहा है और इसमें भी वन आ रहा है। मतलब देखो इलेवन इलेवन दोनों में आ रहे हैं तो इसका पेयर बन गया यहाँ पे, ये बन गया पेयर। वन इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है तो दूसरा पेयर बन गया ये। तो इसका मतलब eleven into one, eleven one जा इलेवन, तो इसका जो HCF जो आया है वो कितना हो गया इलेवन। नाइन्टी नाइन और सेवेंटी सेवन का HCF जो है वो इलेवन है। क्वेश्चन नंबर बी पे चलते हैं तो sixty four and eighty, sixty four and eighty का आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर फाइंड करना है। दोनों नंबर को डिवीजन मेथड से सेपरेटली अपन अरेंज कर लेते हैं। यहाँ पे डिवीजन मेथड में देखो यहाँ पे सिक्सटी फोर हो गया, इधर हो गया एट्टी। पहले सिक्सटी फोर को प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से इसका डिवाइड कर देते हैं, देखते हैं तो सिक्सटी फोर जो है वो इवन नंबर है। It means आपको two smallest prime number use में लेना है। अब सिक्सटी फोर डिवाइड बाई टू यदि आप करते हो तो जो क्वेश्चन आ रहा है वो थर्टी टू आएगा, तो यहाँ पे हो गया थर्टी टू। आप लोगों को ये हॉरिजेंटली नहीं आता हो तो आप रफ में इनको डिवाइड करके देख लीजिए और फिर जो इसका क्वेश्चन आता है वो यहाँ पे रख दीजिए। अब देखो यहाँ पे आ गया थर्टी टू, फिर थर्टी टू इवन नंबर है तो फिर से इसको टू से डिवाइड कर लेते हैं और सिक्सटीन टाइम इसका डिवाइड होता है तो यहाँ पे आ गया सिक्सटीन। फिर से सिक्सटीन जो है वो इवन नंबर आ गया, it means अपने को यहाँ फिर से टू यूज में लेना है और सिक्सटीन डिवाइड बाई टू यदि आप करते हो तो एट टाइम इसका डिवाइड होता है, यहाँ पे आ गया एट। फिर से एट जो है वो इवन नंबर है तो अपन फिर से टू यूज में ले लेंगे और एट डिवाइड बाई टू यदि आप करते हैं तो डिवाइड इसका क्वेश्चन आ रहा है फोर। फिर से फोर जो है वो इवन नंबर है तो फिर से टू यूज में ले लेंगे और टू की टेबल में फोर जो है वो टू टाइम आता है। फिर से टू जो है इवन नंबर है तो टू से डिवाइड हो रहा है, टू वन जा टू। तो ये हो गया आपका सिक्सटी फोर का। अब चलते हैं एट्टी की तरफ। एट्टी में है इवन नंबर, मतलब फिर से यहाँ पे अपन टू डिवाइड टू से डिवाइड करेंगे तो फोर्टी टाइम हो जाएगा। फिर से फोर्टी इवन नंबर आ रहा है तो टू से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी फिर इवन नंबर है तो यहाँ फिर टू से डिवाइड हो जाएगा टेन टाइम, और टेन जो है वो इवन नंबर है तो टू से डिवाइड किया तो आ गया फाइव। अब की बार फाइव जो है वो इवन नहीं है तो अपने को नेक्स्ट नंबर लेना है थ्री, लेकिन थ्री की टेबल में फाइव आता नहीं है तो थ्री से जस्ट ग्रेटर नंबर जो है वो प्राइम नंबर फाइव है, तो फाइव की टेबल में फाइव जो है वो वन टाइम आ गया। अब इसके जो फैक्टर्स हैं वो और एट्टी के जो फैक्टर्स हैं वो उनको सेपरेटली अरेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे हैं one two three four five six time two, one two three four five six time two और वन जो है वो ये रहा। अब इसके हैं one two three four time two, one two three four time two into one into one into five into one. तो इनका यदि आप प्रोडक्ट फाइंड करते हो तो सिक्सटी फोर आ रहा है इसका और इसका प्रोडक्ट आ रहा है एट्टी।
अब करना क्या है अपने को, इनमें common pair, common number choose करना है, मतलब इनका पेयर बनाना है। तो देखते हैं इसका टू के साथ टू का पेयर ये हो गया, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, इसका पेयर ये हो गया, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, एक टू ये रहा दोनों में है और दूसरा ये रहा, मतलब आपके पास टू टू के तो फोर पेयर बने हैं और एक पेयर आपका वन का बना है। तो जो भी पेयर जो है, पेयर का मतलब दो नहीं होता, एक ही होता है। तो यहाँ पे अपन इनमें से टू ले लेते हैं, इसका टू ले लेते हैं, इसका टू ले लेते हैं, इसका टू ले लेते हैं, मतलब फोर टाइम टू हो गया और वन टाइम वन हो गया। सोल्व करते हैं तो टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन और सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन। तो इनका sixty four eighty, sixty four and eighty का HCF जो आ रहा है वो आ रहा है सिक्सटीन। नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Question number C, fifty six and fifty nine. Fifty six और फिफ्टी नाइन का आपको HCF फाइंड करना है, तो वो ही अपन यहाँ पे डिवाइड वाला जो हाउस है वो बनाएंगे और इधर फिफ्टी सिक्स का और इधर फिफ्टी नाइन का। तो यहाँ देखिए ये फिफ्टी सिक्स जो है वो इवन नंबर है तो टू से डिवाइड हो जाएगा ट्वेंटी एट टाइम। फिर ट्वेंटी एट जो है वो इवन नंबर आ रहा है तो टू से डिवाइड हो जाएगा फोर्टीन टाइम। फोर्टीन फिर से इवन नंबर आ रहा है तो टू से डिवाइड हो जाएगा सेवन टाइम। और सेवन जो है एक प्राइम नंबर है तो सेवन को सेवन से डिवाइड कर देंगे तो वन आ जाएगा। अब चलते हैं फिफ्टी नाइन। फिफ्टी नाइन खुद एक क्या है, प्राइम नंबर है, तो फिफ्टी नाइन और किसी की टेबल में नहीं आता, एक तो वन की टेबल में आता है और एक अपनी टेबल में ही आता है। तो fifty nine divide by fifty nine यदि आप करते हैं तो वन टाइम डिवाइड होता है इसका। तो यहाँ अब इसके फैक्टर्स जो है वो अरेंज कर लेते हैं, इसके भी फैक्टर रख लेते हैं। तो यहाँ पे three time two, one two into two into two into seven into one और फिफ्टी नाइन का फिफ्टी नाइन इंटू वन। अब पेयर बनाएंगे तो कोई भी पेयर नहीं है, इसमें फिफ्टी नाइन है लेकिन यहाँ फिफ्टी नाइन नहीं है, इसमें टू है लेकिन इसमें कहीं टू नहीं है, मतलब इसमें वन है और इसमें वन है, यहाँ पे पेयर बन रहा है आपका वन का। तो इनका जो कॉमन जो है वो आ जाएगा वन। तो इसका HCF fifty six और फिफ्टी नाइन का HCF only one ही है। तो नेक्स्ट डी पे चलते हैं तो thirteen, twenty four and eighty six, eighty six इनका अब की बार आपके पास नंबर है थ्री, थ्री नंबर का आपको HCF फाइंड करना है। तो थर्टीन, थर्टीन जो है वो स्वयं एक प्राइम नंबर है तो थर्टीन और किसी की टेबल में नहीं आता है, थर्टीन की टेबल में ही आएगा, वो वन टाइम आ गया। फिर twenty four, twenty four even number है तो आप इसको डिवाइड कर देंगे टू से, इवन नंबर है तो टू ले लेंगे, टू प्राइम नंबर, और ट्वेंटी फोर डिवाइड बाई टू यदि हम करते हैं तो आंसर आता है ट्वेल्व। फिर ट्वेल्व डिवाइड बाई टू करेंगे क्योंकि ट्वेल्व जो है इवन नंबर है, फिर सिक्स टाइम हो जाएगा, सिक्स फिर से इवन नंबर आ गया तो टू से डिवाइड कर देंगे, थ्री टाइम डिवाइड हो जाएगा और थ्री की टेबल में थ्री जो है वो वन टाइम है।
अब चलते हैं एटी सिक्स की तरफ। तो एटी सिक्स क्या है, इवन नंबर है, इवन नंबर है तो टू से डिवाइड किया और डिवाइड किया तो आंसर आ गए फोर्टी थ्री। और फोर्टी थ्री और किसी नंबर से डिवाइड नहीं होता है, ये खुद एक प्राइम नंबर है, तो यहाँ पे फोर्टी थ्री वन जा फोर्टी थ्री हो जाएगा। अब जो भी इनके फैक्टर्स हैं, देखो थर्टीन इंटू वन इसका तो, तो thirteen into one equal thirteen हो जाएगा, और इसके हैं factors two into two into two into three into one, और इसके जो फैक्टर्स हैं वो two into forty three into one. अब अपने को तीनों नंबर में आपको पेयर बनाना है, तीनों, तीनों नंबर को यूज में लेते हुए। इसमें टू है, इसमें टू है, लेकिन ऊपर वाले में टू नहीं है, तो मतलब टू इसका पेयर नहीं है। फिर इसके बाद में तो और कोई सा भी ऐसा नंबर नहीं है, केवल वन ही जो है ऐसा नंबर है जो तीनों में आ रहा है। इसमें भी है वन, इसमें भी है और इसमें भी है, तो वन का क्या बन गया, पेयर बन गया, तो इसका HCF हो गया है one. Next question, question number E, seventy five and twenty five का आपको एलसीएम फाइंड करना, सॉरी HCF फाइंड करना है। तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव का अलग से हाउस बना लेंगे और ट्वेंटी फाइव का भी अलग से हाउस बना लेंगे। HCF में सेपरेटली हाउस में अरेंज करते हैं, एलसीएम में अपन, उम, उनको जॉइंट में रख लेते हैं एक साथ ही, लेकिन इनको यहाँ पे HCF फाइंड करेंगे तो सेपरेटली रखेंगे। तो यहाँ पे सेवेंटी फाइव और इधर हो गया twenty five. Seventy five odd number है तो टू से डिवाइड होगा नहीं, इसका मतलब थ्री ले लेंगे और थ्री की टेबल में, सॉरी सेवेंटी फाइव को थ्री से यदि आप डिवाइड करते हो तो ट्वेंटी फाइव टाइम ही क्यूसेंट आता है, तो क्यूसेंट यहाँ पे आ गया ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव फिर फाइव की टेबल में फाइव टाइम आ रहा है और फाइव की टेबल में फाइव जो है वो वन टाइम आ रहा है। अपने को ये जो नंबर लेते हैं वो आपको ध्यान में रखने, केवल आपको प्राइम नंबर ही यूज में लेने हैं, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर यूज में लेने हैं, जहाँ तक संभव हो सके छोटे से छोटा प्राइम नंबर यूज में लेंगे। नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव इवन नंबर नहीं है इसलिए टू से डिवाइड नहीं होगा, और ट्वेंटी फाइव थ्री की टेबल में भी नहीं आता है, तो इसके बाद में टू और थ्री के बाद में जो प्राइम नंबर आता है वो फाइव ही आता है, और फाइव की टेबल में ट्वेंटी फाइव जो है वो फाइव टाइम आता है। अब फिर फाइव की टेबल में फाइव जो है वो वन टाइम आता है। तो इसके जो फैक्टर्स हैं वो और ट्वेंटी फाइव के जो फैक्टर्स हैं वो अरेंज कर लेते हैं, two into five into five into one, और इसके जो है, अ, five, five into five into one, ये जो फैक्टर्स हैं वो लिख-, अरेंज कर लेते हैं। अब अपने को करना क्या है, इनका, अ, कॉमन, नंबर जो है पेयर बनाना है, कॉमन चूज करना है। तो इसमें फाइव है, दोनों एक फाइव ये है, दो पेयर बन गए और एक पेयर आपका वन का बन गया, मतलब five into five into one हो गया, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, तो इसका HCF हो गया है ट्वेंटी फाइव। किसका है HCF ये? Seventy five and twenty five का HCF जो है वो ट्वेंटी फाइव है।
Our next question number F, thirty six and twenty eight. Thirty six and twenty eight का HCF फाइंड करना है तो अपन सेपरेटली अरेंज कर लेते हैं हाउस में थर्टी सिक्स और इधर ट्वेंटी एट। देखते हैं तो थर्टी सिक्स जो है वो इवन नंबर है तो टू से डिवाइड हो जाएगा। टू से डिवाइड किया तो एटीन टाइम इसका क्वेश्चन आ गया, एटीन रख दिया। फिर एटीन जो है वो इवन नंबर है तो टू से डिवाइड हो जाएगा। टू से डिवाइड किया तो नाइन टाइम आ गया। अब देखो नाइन जो है वो इवन नहीं है, इसका मतलब नेक्स्ट प्राइम नंबर यूज में लेंगे तो टू के बाद में थ्री प्राइम नंबर है और थ्री की टेबल में नाइन आता है तो थ्री थ्री जा नाइन हो गया और थ्री की टेबल में थ्री भी आता है तो वन टाइम हो गया। चलते हैं ट्वेंटी एट की तरफ। ट्वेंटी एट जो है वो इवन नंबर है तो टू से डिवाइड हो जाएगा और ट्वेंटी एट डिवाइड बाई टू यदि अपन करते हैं तो क्यूसेंट आते हैं फोर्टीन। फोर्टीन जो है वो खुद एक प्राइम, फोर्टीन जो है वो इवन नंबर है, इवन है तो फिर से अपन टू यूज में ले लेंगे यहाँ पे और डिवाइड कर देंगे फोर्टीन डिवाइड बाई टू तो सेवन आ जाएगा और सेवन जो है वो प्राइम नंबर है तो सेवन डिवाइड बाई सेवन करेंगे वन आ जाएगा यहाँ पे। अब जो भी इसके फैक्टर्स हैं थर्टी सिक्स के और ट्वेंटी एट के जो भी फैक्टर्स हैं वो अरेंज कर लेते हैं। Two into two into two into two into three into three into one, इसके जो है वो भी लिख, लिख लेते हैं यहाँ पे two into two into seven into one. अब आपको कॉमन नंबर चूज करना है, पेयर बनाना है तो देखो टू टू दोनों में टू टू आ रहा है, पेयर बन गया। ये भी टू है, ये भी टू है तो पेयर बन गया। इसमें थ्री है लेकिन इसमें नहीं है, इसमें सेवन है तो इसमें नहीं है। अब इसमें भी वन है और इसमें भी वन है तो जो भी इसके कॉमन नंबर जो आए थे उनमें से ले लेते हैं two into two into one, two two जा फोर, फोर वन जा फोर, तो ये हो गया HCF फोर। कौन कौन से नंबर का, thirty six and twenty eight का जो HCF जो है वो है four, highest common factor four. तो बच्चों यहाँ पे आपकी एक्सरसाइज सिक्स डी कंप्लीट होती है और मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। तब तक स्वस्थ रहो, मस्त रहो, बाय।